तो एज आई टॉक्ड कि ये सबसे ancient healing tradition है, it is a way of life, जिस तरह से जीवन को जीना चाहिए या जी, जीवन हमारा सफल हो सकता है अगर हम इस तरह से जिए। And it is to connect with the nature and all of the creation. So सिर्फ नेचर में हम सिर्फ प्लांट एनिमल्स को नहीं बोलते हैं, जो भी चीज है, जो भी इस धरती के ऊपर है, जो उस सबसे हमको कनेक्ट होता है। ऑफकोर्स आप कनेक्ट करते हो एंजल्स और ये सबसे, वो धरती पे नहीं रहते होंगे, पर, पर that is you are using for the journey purpose, right? पर otherwise you are connecting to each and every atom, okay? So ये it's a natural way of living, है ना? क्योंकि हम यहाँ पे आ, आ, ये क्या बोलते हैं, मेडिसिनल या जो आर्टिफिशियल या जो आ, वो तरीका है जो हम हीलिंग के लिए यूज करते हैं कि भाई दवाई खा लो या किसी प्रकार की चीज को अपनी बॉडी में इंसर्ट कर लो जिससे कि आप ठीक हो जाओ, है ना, जो कि एक केमिकल कंपोनेंट की बनी है, वो हम इसमें इस्तेमाल नहीं कर रहे। So it's a natural way of being and it is in our ancestor DNA. So इसके लिए जब when you will go through it, आपको सब याद आ जाए, आप सब चीजों को भली भांति पूरी तरह से कर पाओगे। It's not difficult, okay? लेकिन at the same time it requires a process. ये चीज को आपको समझना पड़ेगा, ओके? नाउ जो वर्ल्ड है उससे आप जो ये एक्सपीरियंस करोगे तो आपकी दुनिया ज्यादा बेहतर हो जाएगी, ज्यादा अच्छी हो जाएगी। इसीलिए हम बहुत बार इसको प्रोसेस को बोलते हैं वेकिंग फ्रॉम स्लीप। जैसे कि अभी तक आप सो रहे थे, आपको होश आवाज नहीं था, अब आप होश में आ रहे हो। That's what is the consciousness is rising, okay? और ये जो भी आप इसमें सीखोगे वो आपका डायरेक्ट और पर्सनल एक्सपीरियंस होगा। सो, ये जो tradition है ये एक ओरल tradition है। Oral tradition, that's what I told कि इसमें कोई रिटन स्क्रिप्चर्स नहीं है। There are books, shamanism पे बुक्स हैं, बहुत सारे ऑथर्स ने बुक्स लिखी हुई हैं, you can always refer and of course आपको नोट्स मिलेंगे, लेकिन as such it is not something कि भाई वो बहुत स्क्रिप्टेड है। It is something जो धीरे धीरे हमने एक जगह से डिराइव किया है, लोगों के थ्रू पास ऑन हुआ है, ओके? सो शामन्स जो है वो बिलीव करते हैं कि everything is made of energy and energy जो है वो डेड नहीं है, वो अलाइव है, वो कॉन्शियस है ना। नहीं तो आप बोलोगे एनर्जी तो है लेकिन एनर्जी अलाइव नहीं है, तो it is something which is alive, right?
फिर उसके बाद जो इवन ह्यूमन ऑब्जेक्ट्स हैं जो हम भी बनाते हैं, आज लकड़ी के हम पायदान बनाते हैं, सीट बनाते हैं, बेड बनाते हैं, हर चीज में एनर्जी है। There is energy in everything. Okay, हर चीज जो है वो स्पिरिट उसके अंदर है, स्पिरिट इज कॉन्शियसनेस। ओके, और हर कोई जो है वो एक दूसरे से कनेक्टेड है। So we are connected to each and every one through the atom. So it's a full web, it is not कि भाई आप अलग हो दूसरा अलग है। क्योंकि कई बार कई लोग एनर्जी का माध्यम तो समझ जाते हैं, लेकिन उनको लगता है मैं एनर्जी हूँ फिर दूसरा एनर्जी है फिर तीसरा एनर्जी है, ऐसा नहीं है। ये यहाँ पे हम सब एक साथ हैं, राइट? ओके, सो इसीलिए वो कई बार पहले एक बुक में लिखा था, you know you become animal and you start behaving like an animal. ऐसा कई बार होता है when you are doing shamanism, आप ऐसे ही वो एनिमल की तरह ही लगने लगते हो एंड योर बिहेवियर, योर तरीका वो वैसा ही हो जाता है, यू नो। ओके, सो वो एक क्या बोलते हैं ना, हमारा एक जैसे मुहावरा, दैट इज लाइक अ, ये इसका मतलब ये नहीं कि आप एक्चुअली बोलोगे कि मैं यू नो बाहर निकली तो मेरे हस्बैंड ने बोला कि तुम तो गाय लग रही हो या uh, शेर लगने लग गए हो, that is not the thing. लेकिन यू बिहेव और you become virtually, you can exhibit that kind of a thing. Okay, so ये हमको सिखाया जाएगा how to travel in this interconnected web. That is what we are going to do. And ये सब शामन्स करते आए हैं अभी तक। ओके।